हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आज हम बात करेंगे बहुत ही कॉमन नेगलेक्टेड और एक टैबू के साथ जो लोग प्रेजेंट करते हैं हाइड्रोसिल के बारे में। कई बार पेशेंट डॉक्टर के क्लिनिक में प्रेजेंट करता है कि भाई उसको गोली उसकी बढ़ गई है, यानी अंडकोश का साइज़ कई बार बढ़ जाता है, रेड दिखाई देता है, थोड़ी स्वेलिंग आ जाती है, इचिंग होती है, पेन होता है, कई बार फीवर भी आ जाता है और पेल्विक रीजन तक जब वो मूव करता है, इंसान चलता है तो उसे दर्द महसूस होता है। तो आखिर ऐसा क्यों होता है और इसके पीछे क्या रीज़न है? लेकिन सबसे बड़ी कॉमन मिस्टेक्स इस केस में लोग ये करते हैं कि डॉक्टर को नहीं दिखाना चाहते। एक टैबू होता है, एक शर्म होती है, एक सोशल स्टिग्मा कहें, फार्मासिस्ट से या फिर केमिस्ट से या अपने आसपास कोई डॉक्टर जो होते हैं उनसे वो दवाई ले लेते हैं, कोई पेन किलर या एंटीबायोटिक खा लेते हैं, जिससे कि कोई बहुत बड़ा फ़ायदा नहीं होता है और वो प्रॉब्लम लगातार बढ़ती रहती है। तो आखिर ये होता क्या है और उसका सही इलाज क्या है? सबसे पहले तो मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि हाइड्रोसिल की जो प्रॉब्लम है 90% इन्फेक्शन होता है और 90% लोग नॉर्मल ट्रीटमेंट से, एंटीबायोटिक थेरेपी से बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि आप institutionally qualified trained specialist doctors के पास जाएं, फिजिशियन के पास जाएं और अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस करें, प्लस फिज़िकली एग्जामिन भी कराएं डॉक्टर से। तो जनरली होता ये है कि हमारे अंडकोश के अंदर एक पानी है और एक लेयर है, मतलब एक पानी का लेयर है जो कि टेम्परेचर मेंटेन करने में और स्पर्म के प्रोडक्शन में हेल्प करता है। वो बहुत ज़रूरी भी है और कुछ पानी का लेयर रहता है, वो एक बनावट है आपके अंडकोश की इस तरह की। लेकिन पानी का लेवल बढ़ जाने के कारण या पानी का इन्फेक्टेड होने के कारण, पस फॉर्मेशन के कारण या उसके अंदर कोई बैक्टीरियल या कोई इन्फेक्शन यदि आ जाता है तो तब देखा जाता है कि स्वेलिंग आ जाती है और एक अंडकोश थोड़ा सा बड़ा हो जाता है। तो इसमें कुछ रीज़न होते हैं इसके, कोई इन्फेक्शन हो जाना या यूपी या बिहार इस बेल्ट के अंदर जो एक फलेरिया की प्रॉब्लम होती है उसमें भी कई बार ये देखा जाता है कि अंडकोश का साइज़ थोड़ा बड़ा हो जाता है, या फिर कोई भी जीआई ट्रैक्ट का इन्फेक्शन या जिस तरीके से बॉडी के दूसरे पार्ट में इन्फेक्शन होता है उस तरीके से आपके हाइड्रोसिल में भी इन्फेक्शन हो सकता है। बट यदि आप थोड़ा सा इसके बारे में सावधान रहना चाहते हैं तो हाइड्रोसिल का आ, मतलब ज़्यादा प्रेशर पड़ने के कारण भी कई बार सूजन आ जाता है, या कोई चोट पहले से लगी है तब भी स्वेलिंग आ सकती है, या आपको इन्फेक्शन हुआ है तो उसके कारण भी हाइड्रोसिल में आपके हाइड्रोसिल हो सकता है और आपको <clears throat> दर्द हो सकता है, रेडनेस आ सकती है आ सकती है और ये प्रॉब्लम थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड कई बारी हो जाती है। कई बारी हाइड्रोसिल को हम हर्निया से कनेक्ट करके भी देखते हैं कि कई बारी हर्निया, हर्निएटेड जो ग्लैंड है वो आपकी स्वेल कर रही होती है, सेंसिटिव हो जाती है, उसके साथ साथ फिर आपका अंडकोश भी स्वेल कर जाता है। जो बच्चों में ये होता है तो बच्चों में ये जनरली एक साल तक खुद ही ठीक हो जाता है, लेकिन एडल्ट के अंदर है यदि ये तो ये फिर इन्फेक्शन हो सकता है, प्रॉब्लम हो सकती है, तो इसको आपको समझना होगा। इसका एक प्रॉपर ट्रीटमेंट है, एक एंटीबायोटिक थेरेपी है इसमें, प्लस स्वेलिंग और पेन को सबसाइड करने वाली और इचिंग को मैनेज करने वाली कुछ दवाइयाँ हैं वो दी जाती हैं और लगभग सेवन टू टेन डेज़ की जो थेरेपी है उसमें आप ठीक भी हो जाते हैं। लेकिन यदि आप नहीं ठीक हो पा रहे हैं तो फिर आपका एक ब्लड की जांच और आपका सीबीसी के साथ एक अल्ट्रासाउंड होता है, स्क्रोटम अल्ट्रासाउंड, जिसमें कि ये पता लगता है कि आपको कोई गांठ तो नहीं है, कोई टेंडर तो नहीं है, खाली पानी ही है। यदि खाली पानी है तो वो इन्फेक्शन है, वो ठीक हो जाएगा, लेकिन अब यदि आपको टेंडर है, गांठ है, तो फिर आपको ऑपरेशन की आवश्यकता हो सकती है। कुछ केसेस में मोस्ट कॉमन मिस्टेक जो लोग करते हैं कि सिरिंज डाल के वो पानी निकलवा लेते हैं, उससे इन्फेक्शन रिलैप्स बार बार होगा, प्लस आपको इन्फेक्शन बाहर से अंदर जाने का रिस्क भी काफ़ी बढ़ जाता है। और कई बार देखा जाता है कि जो लोग इस तरह से पानी निकालते हैं वो ट्रेंड नहीं होते और वो इन्फेक्शन को और प्रॉब्लम को और कॉम्प्लिकेटेड कर देते हैं। तो इसमें कोई टैबू की, परेशान होने की या घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये कोई टीबी या कैंसर नहीं है, ये एक नॉर्मल इन्फेक्शन है जो किसी को भी हो सकता है, किसी भी उम्र में हो सकता है। तो ज़रूरत इस बात की है कि यदि आपको इस तरह का कुछ प्रॉब्लम है तो आप अपने नियर बाई फिजिशियन को दिखाएं। ये ट्रीट किया जा सकता है, कम्प्लीटली ट्रीट किया जा सकता है और 90% केसेस में surgery की कोई आवश्यकता नहीं होती है। यदि आवश्यकता है भी तो आपको एक हल्का सा चीरा लगाया जाता है, कट, जिससे कि टाँके लगाने के बाद सेम डे आपको छुट्टी दे दी जाती है। नेक्स्ट डे आप अपना काम कर सकते हैं। बट इसके प्रिवेंशन के लिए ज़रूरी है कि आप इन्फेक्शन से बचें, बाहर का खाना, खुला हुआ खाना अवॉइड करें, प्लस सपोर्टर पहने। यदि आप साइकिलिंग करते हैं तो आप अपने प्रॉपर अंडरवियर पहनें और यदि आपको कभी कोई चोट लगी है तो आप फिर अपने डॉक्टर से सलाह ले लें, ये बहुत ज़रूरी है। Thank you very much and take care yourself.